शक्ति को लेकर राहूल गांधी ने दिया ऐसा बयान कि छिड़ गया सियासी घमासान पीएम मोदी ने राहूल के बयान को बनाया चुनावी हत्यार लोक सभा चुनाव 2024 का बिगुल बजने के बाद आज की चुनावी तस्वीर में मुकाबला पीएम मोदी बनाम राहूल गांधी के रूप में दिख रहा है लेकिन इस मुकाबले में किसका पलड़ा है भारी चली कुछ आख़ो और मौजूदा हालात को देखते हुए इस सवाल का जवाब तलाशने की कोशिश करते हैं और शुरू करते हैं बात चुनाव की कई मरतबा अपने बयानों से कॉंग्रिस को गहरी चोट पहुचाने के बावजूद भी राहूल गांधी है कि अपने शब्दों को संभालते ही नहीं है मैं ऐसा अज इसलिए कह रही हूँ क्योंकि सियासी जानकारों का ये मानना है कि राम, राष्ट, जाती जैसे तमाम संवेदन शील मुद्दों पर विवादित बयान देने के बाद अब फिर से हिंदू धर्म में शक्ती शब्द का इस्तिमाल करके फस गए है राहूल गांध अब आगे कोई भी बात करने से पहरे आईए आपको राहूल गांधी का वो बयान जो उन्हों ने दिया वो हूँ बहू मैं सुनवा देती हूँ हिंदू धर्म में शक्ती शब्द होता है हम शक्ती से लड़ रहे हैं एक शक्ती से लड़ रहे हैं अब सवाल उठता है कि जैसे कि ने यहां का राजा की आत्मा इ वी एम में है हिंदूस्तान की हर समस्ता में है E.D. में है C.B.I. में है Income Tax Department में है एक वरिष्ट नेता नाम नहीं लेना चाहता हूँ इसी प्रदेश के एक वरिष्ट नेता Congress Party को छोड़ते हैं और रो के कहते हैं मेरी मा से रो के कहते हैं कि सोनिया जी मुझे शर्म आरी है मेरे में इन लोगों से इस शक्ति से डरने लड़ने की हिम्मत नहीं है मैं जेल नहीं जाना चाहता हूँ और ये एक नहीं है ऐसे हजारों लोग डराये गए हैं क्या आप सोचते हो शिव सेना के लोग एंसी के लोग ऐसे ही चले गए नए जे शक्ति के मैं बात कर रहा हूँ उन्होंने उनका गला पकड़कर उनको बीजेपी को ओर किया है और वो सब डर के गए हैं अब इस बयान को लेकर एक राई ये है कि राहुल गांधी से गलती ये हुई है कि उन्होंने शक्ति पर बात करते हुए हिंदू भी जोड़ दिया फिर क्या था बस इसे इस मुद्दे को बीजेपी ने भुना लिया और खुद प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने कैसे आकरामक अंदाज में बयान दिया वो भी सुनिये इंडी एलाइंस ने अपनी गोशना पत्र जाहिर किया और उन्होंने कहा है कि उनकी लड़ाई शक्ति के खिलाब है मेरे लिए हर मा शक्ति का रूप है हर बेटी शक्ति का रूप है और मेरी इन माताओं बेहनों की तरफ से माताओं बेहनों आपको मैं शक्ति के रूप में पूजा करता हूँ मैं भारत मा का पुजारी हूँ मैं आप शक्ति ही स्वरूपा समाताओं बेहन बेटियों का भी पुजारी हूँ और जिनोंने कल सिवाजी पार्क में इन्डी अलाइंस ने अपना गोशना पत्र शक्ति को ख़दम करने के लिए किया है मैं इस चुनोती को स्विकार करता हूँ प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने राहूल गांधी की इस गलती को अपना चुनावी हथियार बना लिया राहूल गांधी ने ये बयान इंडिया अलाइंस की एक बड़ी रेली जो शिवाजी पार्क में हुई वहाँ पर दिया और ये मौका था भारत जोडो न्याय यात्रा के समापन के बाद इंडिया गठवंदन की एकता को दिखाने का भारत जोडो यात्रा और फिर भारत जोडो न्याय यात्रा यानि की भारत जोडो यात्र भारत जोडो न्याय यात्रा हैं ये दोनों व्यात्राइं जिसका मकसद कॉंग्रेस की छवी को बहतर करना था लेकिन एक और बड़ा मकसद था राहूल गांधी की खुद की छवी को मस्बूत बनाना लेकिन क्या ऐसा हो पाया है इस सवाल का जवाब देने के लिए मैं आपको जनता की राय क्या कहती है और एक शब्द जिसे पर्सेप्शन कहा जाता है और इस शब्द की एहमियत राजनीति में बहुत होती है पर्सेप्शन क्या सेट हुआ है वो मैं आपको बताती हूँ एक बात आप ये जान लीजिए कि कश्मीर से लेकर कन्या कुमारी तक जब राहूल गांधी अपनी पध्यात्रा पर निकलते हैं तो अब लोग उन्हें कॉंग्रिस के लीडर के तौर पर देखने लगे हैं और मानो ऐसा लगता है कि उन्हें इस बात से कोई फर्क नहीं कई सारे ऐसे बयार अब अगर इन दोनों यात्राओं को मैं कंक्लूट करके आपको समझाओं तो भारत जोड़ो यात्रा यानि की पहली पदयात्रा जिसमें राहूल गांधी के लिए एक धारना ये बनी कि नहरू गांधी खांदान का इतना बड़ा युवानेता हमारे बी क्यों क्यों क्योंकि लोग सभा का चुनाव सेर पर था अब मैं आपको न्यूज एटिन इंडिया के मेगा अपीनियन पोल के हवाले से एक बात और बता देना चाहती हूं इस वक्त लोग चुनाव के लिहाज से भी राहूल वर्सिस मोधी ही देख रहे हैं इसलिए जब लो चुक्त तै करेगा कि राहूल गांधी के लिए चुकि एक खुद भी बड़ा इम्तिहान है तो क्या ये जो भारत जोडो नया यात्रा और यात्रा हुई है वो कितनी मुफीत साबित होती है इसका इंतजार करना होगा जब चुनाव के नतीजे सामने आएंगे लेकिन ये ख झाल